Welcome back everyone. We start with the revision of the next topic, that is relations and functions, right? बहुत सारे इसके सब टॉपिक्स कैंसिल कर दिए गए, बट इतने कैंसिल होने के बाद भी अभी भी ये टॉपिक मेरे ख्याल से इंपॉर्टेंट है और इससे एमसीक्यू क्वेश्चंस आ सकते हैं, केस स्टडीज भी इस पे बन सकती हैं, ठीक है। मेनली आपको जो फोकस करना है वो करना है टाइप्स ऑफ रिलेशंस पे और टाइप्स ऑफ फ़ंक्शंस पे। टाइप्स ऑफ रिलेशंस में बहुत सारे के रिलेशंस आपके बुक में दिए हुए हैं। मैं मेनली आपको सजेस्ट करूंगा कि आप रिफ्लेक्सिव, ठीक है, अगर हम प्रीवियस ईयर के ट्रेंड्स को समझ रहे हैं तो रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक, ठीक है, और ट्रांजिटिव, इसी ऑर्डर में ही हमें समझना है, चेक करना है, एंड इक्विवेलेंस, ठीक है। ये रिलेशंस कंपलसरी हैं जो कि हमें ठीक से करनी है। इसके अलावा दो और दो तीन और रिलेशंस आपको पता होने चाहिए for the sake of understanding, because उससे MCQ conceptual definition based questions पूछे जा सकते हैं, है ना। जैसे कि वॉइड रिलेशन आपको पता होना चाहिए, राइट, वॉइड रिलेशन या फिर नल रिलेशन, ठीक है। इसके अलावा आपको आइडेंटिटी रिलेशन पता होना चाहिए, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि इनसे भी क्वेश्चंस वन मार्कर्स MCQs बन सकते हैं, ठीक है। आइडेंटिटी रिलेशन हो सकता है, उसके बाद फिर बहुत सारे हैं, लेकिन जो सीबीएसई में पूछे जा सकते हैं, पूछे गए हैं, मैं सिर्फ उनकी बात कर रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। इसके अलावा यूनिवर्सल रिलेशन, दैट्स ऑल। मैं और एंटी सिमेट्रिक ये सब बातें अभी नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। जो उसके अलावा तुम कुछ पूछोगे मैं सर्टेनली आपको बता दूंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। मैं अपनी तरफ से सिर्फ वो बातें करूंगा जो एग्जाम में मुझे लगता है कि आने के चांसेस हैं, और मैंने इसको प्रायोरिटी बेसिस पे लिखा है, यानी जो सबसे ऊपर है वो सबसे इंपॉर्टेंट है एंड सो ऑन। पहले चार certainly they are the most important, right. पहले चार they are the most important, जिसको आपको समझना है। तो देखो रिलेशंस का जो बेस आता है ना वो कहाँ से आता है, सेट थियोरी से आता है। सेट थियोरी में आप दो सेट को जब कभी भी आपस में मल्टीप्लाई करते थे, जिसको आप कहते थे कार्टेशियन प्रोडक्ट, तो जो आपका रिलेशन होता है ना, ये किसी भी कार्टेशियन प्रोडक्ट का सबसेट होता है। क्या होता है? किसी भी कार्टेशियन प्रोडक्ट का सबसेट होता है। अगर हमारे को बोल रहे हैं कि relation is defined on set A, right, a relation is defined on set A, that means उसमें हमारे पास डोमेन और कोडोमेन दोनों ही हमारे पास कहाँ से होंगे, सेट ए से होंगे, दोनों ही सेट ए से होंगे, ठीक है। तो ए क्रॉस ए में हमारे पास कितने एलिमेंट्स हो जाएंगे? अगर ए में हमारे पास एलिमेंट्स एन थे तो ए क्रॉस ए में, या पी मान लो पी, तो नंबर ए क्रॉस ए में हमारे पास नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हो जाएंगे, पी स्क्वायर हो जाएंगे, पी इंटू पी, ठीक है। तो टोटल नंबर ऑफ रिलेशंस कितने पॉसिबल हैं, two raise to the power P square. ध्यान रखना, अगर नंबर ऑफ एलिमेंट्स हमारे पास किसी सेट में पी हैं तो नंबर ऑफ रिलेशंस जो पॉसिबल हैं, total number of relations including everything, कितने हो जाएंगे, टू की power P square. For example suppose करो किसी सेट में आपके पास तीन एलिमेंट्स हैं, कितने एलिमेंट्स है? तीन, ए बी सी। और इन्होंने बोला कि बताओ कितने रिलेशंस पॉसिबल हैं ऑन सेट ए, कितने रिलेशंस पॉसिबल हैं ऑन सेट ए। तो हमारे पास ए क्रॉस ए कितना होगा? नाइन। तो रिलेशंस कितने पॉसिबल होंगे? टू की पावर नाइन। आंसर कितना होगा? पाँच सौ बारह। अगर सिर्फ तीन एलिमेंट्स हैं तो पाँच सौ बारह रिलेशंस पॉसिबल है, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व रिलेशंस। इसमें से एक वॉइड होता है यानी कि एम्प्टी होता है, जहां no element is related to any one, और एक होता है universal where every element is related to every one. ठीक है, तो वॉइड और यूनिवर्सल ये आपको यहाँ से याद रखना है। ठीक है, वॉइड जिसमें कोई भी रिलेशन सिर्फ एक ही होता है कि कोई भी एलिमेंट किसी से रिलेटेड नहीं है, जैसे नल सेट का होता है ना, एम्प्टी सेट होता है तुम्हारे पास, वैसे ही वॉइड रिलेशन भी होता है। ठीक है, यूनिवर्सल मतलब सब कुछ सबसे रिलेटेड है, सब कुछ पूरे ए क्रॉस ए के सारे एलिमेंट्स आएंगे। ठीक है, सारे elements would be there, all the Cartesian product element will be there in the relation that is called a universal relation. Okay, now अब इसमें रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और उससे पहले ये आइडेंटिटी, इन सारी बातों को हम ठीक से समझना चाहते हैं। ठीक है, सपोज करो इसी में तुमसे एक क्वेश्चन, मैं सिर्फ एमसीक्यू के ख्याल से बता रहा हूँ और हर एक चीज बहुत जरूरी है, ध्यान से लिख लेना। ठीक है, ये तुम्हें दूसरे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में भी ये सब चीजें काम आ जाती हैं, जो मैं अभी बता रहा हूँ करेक्ट करंटली जो मैं आपको यहाँ पे डिलीवर कर रहा हूँ। ठीक है, सपोज करो अगर तुम्हारे पास तुमसे क्वेश्चन पूछा गया कि किसी सेट में हमारे पास तीन एलिमेंट्स हैं, तो बताओ number of non empty relations कितने पॉसिबल हैं। Number of non empty relations, इससे पहले उन्होंने क्या बोला था, नंबर ऑफ रिलेशंस, तो आंसर क्या था, टू की पावर नाइन, राइट। तो अगर ये नॉन एम्प्टी रिलेशन कहते हैं तो कितने रिलेशंस पॉसिबल हैं, number of non empty relations, तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, टू की power n square minus one, यानी कि टू की पावर नाइन, फाइव हंड्रेड ट्वेल्व में से बस एक ही तो एम्प्टी होता है भाई, अभी बताया था, तो आंसर कितना हो जाएगा five hundred eleven in this particular example, इस एग्जाम्पल के लिए। ठीक है, ओके, अब हमें ये भी समझना है कि ये आइडेंटिटी रिलेशन क्या है। तो चलो इन सारे रिलेशन को समझने के लिए ना कुछ एग्जांपल्स लेते हैं। इससे पहले कि मैं इसको इरेज करूं, मैं चाहता हूं कि आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लो, ताकि ये जो है ना, ये number of relation, number of आपके पास पी अगर एलिमेंट्स हैं किसी सेट में तो टू की power p square total number of relations होंगे। ये सब बातें आप अपने पास रख सको। ठीक है, total number of relations is what two की पावर पी स्क्वायर। ठीक है, अगर ए क्रॉस बी है तो कितने रिलेशंस पॉसिबल है, तो ए में मान लो अगर पी है और बी में अगर क्यू एलिमेंट्स है तो टोटल नंबर ऑफ रिलेशंस कितने पॉसिबल होंगे, two raise to the power p into q. ठीक है, ध्यान रखना है ये सब बातें। ओके, अच्छा आइए मैं इरेज करता हूँ, अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो आप प्लीज ले लीजिए। I am going to erase and make space for other relation जो हम यहीं से समझना चाहेंगे और फिर क्वेश्चंस करेंगे। ठीक है ना।
लिख लिया आपने, मतलब आई मीन स्क्रीनशॉट तो ले लिया होगा, क्लास के बाद फिर लिख भी लेना, ठीक है। Screenshot is not a very good choice, I don't endorse this idea, but ये थोड़ा सा टाइम सेव होता है। तो मैं ये चाहता हूँ कि क्लास के बाद आप प्रॉपरली इन सब चीज़ों को लिख लिया करें, है ना। लिखने से क्या होता है, एक बार ना आपको एक अच्छा रिविजन मिल जाता है और it is good, it's a good habit, right. लिखने से चीज़ें ज़्यादा बेहतर आपके माइंड में रहती हैं और ज़्यादा देर तक रहती हैं। सो आई स्ट्रांगली सजेस्ट कि लिखना is always better than taking a screenshot, but yes, in case because of use of technology and you know saving some time of the live class, मैं कह देता हूँ कि स्क्रीनशॉट ले लो। तो स्क्रीनशॉट लेने के बाद तुम्हारी ये जिम्मेदारी होती है कि तुम क्लास पर उसको प्रॉपरली लिख लो अपने नोट्स में, ठीक है। Don't rely on those screenshots, write it down. When you write down, you you know तुम्हारे मेमोरी में वो दोबारा से एक बार ऐड होता है, तो it helps you immensely. Okay, let's see. मैं अब ये आपको एक एग्जांपल देके बाकी जितने भी रिलेशन हैं इन सबको एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है, ध्यान से देखना। जैसे सपोज करो एक सेट मैं लेता हूँ, छोटा सा सेट ले रहा हूँ, ज़्यादा लंबा चौड़ा नहीं लूंगा, और छोटे छोटे क्वेश्चन ही एग्जाम में आते हैं। जैसे कि सपोज करो सेट ए में हमारे पास वन टू थ्री तीन एलिमेंट्स, ठीक है, वन टू थ्री तीन हमारे पास डिफरेंट एलिमेंट्स है सेट में। वैसे भी सेट में अगर एलिमेंट्स हमारे पास सेम होते भी हैं तो हम उसको सिर्फ डिफरेंट वालों को ही डिनोट करते हैं। ये बात आप सेट थ्योरी में क्लास में पढ़ चुके हैं। अगर मैं कहता हूँ वन वन टू थ्री, तो इसका मतलब ये है कि वन वन टू थ्री नहीं है, उसमें वन टू थ्री ही है, है ना। डिफरेंट एलिमेंट्स को ही सेट में मेंशन किया जाता है, रिपीटिशंस नहीं होती किसी भी सेट थ्योरी में, किसी भी सेट में, ठीक है। ये हमने किस फॉर्म में लिखा है, रोस्टर फॉर्म में लिखा है, एलिमेंट्स को रिप्रेजेंट किया है रोस्टर फॉर्म। ठीक है, कौन सा फॉर्म है ये, रोस्टर फॉर्म है, roster form of representation. Okay, अब कोई भी रिलेशन है जो कि इस सेट पे डिफाइंड है, ठीक है। मैं कुछ एग्जांपल्स लिख रहा हूँ रोस्टर फॉर्म में, ध्यान से देखेंगे और उसको समझेंगे। Identity, universal, reflexive, transitive, equivalence, symmetric, everything would be understood by the help of these examples. Let's check up. So कितने रिलेशन पॉसिबल है हमने पढ़ा था, 512, है ना। Two raised to the power number of uh, elements का स्क्वायर, नंबर ऑफ एलिमेंट्स थ्री है, थ्री का स्क्वायर इज नाइन, टू की पावर नाइन इज व्हाट, 512। तो काफी लंबा चौड़ा है। इस 512 में से मैं ऐसा करता हूँ, कोई भी छः सात रिलेशंस अपने आप से लिखता हूँ, ठीक है, ध्यान से देखना। रिलेशंस लिखता हूँ, लेट्स से मैंने पहला रिलेशन आर वन बोला और आर वन में हमारे पास कुछ रिलेशंस हैं, मान लो सारे के सारे डबलेट्स हैं, जितने भी एलिमेंट थे उन सबका डबलेट है, डबलेट टू कॉमा टू, थ्री कॉमा थ्री, ठीक है, सारे डबलेट्स हैं, ओके। और आर टू में हमारे पास सिर्फ एक ही डबलेट है, वन वन, और कुछ भी नहीं है, it has only one one, okay, बहुत बढ़िया। आर थ्री में मेरे पास सारे डबलेट्स हैं, सारे डबलेट्स हैं, फिर से जैसे आर वन में थे ना, सारे डबलेट्स, ओके। और साथ में एक एलिमेंट और एक्स्ट्रा इसमें डाल दिया, that is let's say two comma three, ठीक है, टू कॉमा थ्री। तो इसमें चार एलिमेंट होंगे, डबलेट के साथ कुछ एक्स्ट्रा भी आ गया, ओके, नो टेंशन। मान लो तुम्हारे पास एक चौथा रिलेशन है जिसमें आपके पास वन टू है, ठीक है, और वन थ्री है और टू वन है, ओके, और क्या है भाई, और हमारे पास थ्री वन है, चलेगा, बहुत बढ़िया, फैंटास्टिक। उसके बाद आर फाइव लिया मैंने, मैंने क्या बोला, पांच छह रिलेशंस लिख लेंगे और उससे सब कुछ समझ लेंगे। पाँच सौ बारह रिलेशन में सिर्फ पाँच छह तो लिख रहे हैं यार, not even what percent is that, I think one percent would be five, तो we are writing just one percent of all the possible relations approximately, okay. So R five is what, R five जैसे सपोज करो हमारे पास वन कॉमा थ्री है, है ना, और थ्री कॉमा वन है और वन कॉमा वन है, ठीक है, ये हमारे पास क्या है, आर फाइव है, ओके फैंटास्टिक। अच्छा जी, एक आर सिक्स लिखते हैं लास्ट, ठीक है, इसमें ए क्रॉस ए के ना सारे एलिमेंट्स लिखते हैं। तुमने ए क्रॉस ए कार्टेशियन प्रोडक्ट क्लास इलेवन में पढ़ रखा होगा, है ना। इसमें क्या होता है, सब कुछ मल्टीप्लाई होकर क्या जाता है, है ना, ऐसे ऑर्डर के फॉर्म में लिख देते हैं, one comma one, one comma two, one comma three, फिर two comma one, two comma two and two comma three, ठीक है ना, और फिर थ्री वाले सारे elements which is three comma one, three comma two and three comma three, ठीक है। इस तरीके से हमारे पास आर सिक्स भी आ जाता है। ओके, बिंदास, बहुत बढ़िया। अब समझना है कि आखिर ये सब है क्या। तो सबसे पहले मैं आपका अटेंशन लेके आना चाहूंगा आइडेंटिटी पे, आइडेंटिटी रिलेशन पे। आइडेंटिटी एक ऐसे शोरूम के तरीके से है जो सिर्फ एक ही ब्रांड की चीजें रखता है। कौन सी ब्रांड? डबलेट, डबलेट, और कुछ नहीं रखता। आइडेंटिटी, ये है आइडेंटिटी, इसमें सारे डबलेट्स हैं और सारे होने चाहिए और कुछ नहीं। इसमें एक ही डबलेट है, ये आइडेंटिटी नहीं है। R two is not identity. R three में सारे डबलेट्स हैं लेकिन कुछ एक्स्ट्रा भी है, कोई और ब्रांड नहीं चलेगा आइडेंटिटी में। आइडेंटिटी में सिर्फ एक ही ब्रांड चलेगा, वो कौन सा ब्रांड है? डबलेट ब्रांड, और सारे होने चाहिए। तो आर थ्री भी आइडेंटिटी नहीं है। और कोई आइडेंटिटी है ना भाई, नहीं है। आर सिक्स में सारे डबलेट्स हैं तो सही, one one, two two, three three, है ना, लेकिन कुछ एक्स्ट्रा भी है, एक्स्ट्रा नहीं चलेगा। तो आइडेंटिटी का मतलब क्या हो गया कि सारे डबलेट्स होने चाहिए और सिर्फ डबलेट्स ही होने चाहिए, कुछ और नहीं चलेगा। ऑन द अदर साइड अगर हम रिफ्लेक्सिव की बात करें, रिफ्लेक्सिव रिलेशन, तो उसमें सारे के सारे डबलेट तो होने ही चाहिए। आर वन आइडेंटिटी भी है और रिफ्लेक्सिव भी है, सारे के सारे डबलेट तो होने ही चाहिए, लेकिन अगर उसमें कुछ एक्स्ट्रा भी है तो वो चलेगा। यानी कि आर थ्री रिफ्लेक्सिव तो है लेकिन आइडेंटिटी नहीं है।
ठीक है, I hope you get that. Similarly R four identity reflexive भी नहीं है, आइडेंटिटी भी नहीं है। क्यों भैया? इसमें डबलेट सारे होने चाहिए थे, डबलेट नहीं है इसमें, इसमें वन कॉमा वन है लेकिन टू कॉमा टू नहीं है, थ्री कॉमा थ्री नहीं है। आर सिक्स अगेन क्या है? रिफ्लेक्सिव तो है, आइडेंटिटी नहीं है। क्यों? क्योंकि आइडेंटिटी में सिर्फ डबलेट्स ही चाहिए और कुछ भी नहीं चाहिए। ठीक है, रिफ्लेक्सिव में सारे डबलेट्स होने चाहिए, उसके अलावा कुछ और है तो ठीक है, we welcome that, right. Reflexive उसको वेलकम करता है, बट आइडेंटिटी बोलता है नहीं भाई बस डबलेट ही चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। He is very strict. Okay, so I hope you get that. Symmetric, जैसा कि नाम से पता लगता है कि अगर ए बी है तो बी ए भी होना चाहिए। तो आर वन की अगर मैं बात करूँ क्या सिमेट्रिक है, सोच के देखते हैं। वन कॉमा वन, तुमने डोमेन और कोडोमेन को इंटरचेंज किया तो बात तो वही रही ना, one comma one, one comma one ही है, two comma two, two comma two या थ्री कॉमा थ्री, तो यस ये सिमेट्रिक तो है, आर वन सिमेट्रिक तो है। ठीक है, आर टू हाँ भैया सिमेट्रिक तो है, क्योंकि वन कॉमा वन को अगर चेंज भी कर देंगे तो वन कॉमा वन ही आएगा, है ना। इंटरचेंज करना होता है, फर्स्ट और सेकंड एलिमेंट को इंटरचेंज करना होता है। आर थ्री क्या ये हमारे पास सिमेट्रिक है? ना ना, ये सिमेट्रिक नहीं है, this is not symmetric. Why? Because two comma three तो है लेकिन थ्री कॉमा टू नहीं है। एक भी जगह पे अगर फॉलो नहीं हुआ तो वाली चीज गई। ठीक है, अच्छा जी बहुत बढ़िया। आर फोर सिमेट्रिक है क्या? वन टू है, टू वन है, वन थ्री है, थ्री वन है, हाँ सिमेट्रिक है, it is symmetric. R five symmetric है, वन थ्री है, थ्री वन है, वन वन है, yes it is also symmetric. और आर सिक्स तो क्या है पता है, ये तो यूनिवर्सल रिलेशन है, इसमें तो ए क्रॉस ए के सारे एलिमेंट्स हैं, राइट। यूनिवर्सल रिलेशन क्या होता है? यूनिवर्सल रिलेशन वो होता है जिसमें कि सारे एलिमेंट्स होते हैं कार्टेशियन प्रोडक्ट के। तो जिसमें सारे एलिमेंट्स होते हैं ना वो तो वैसे ही सब कुछ होता है, ये सब कुछ है, आइडेंटिटी छोड़ के बाकी सब कुछ है। ठीक है, ये क्या है, मतलब ऊपर के चार ये सब है, राइट। आर सिक्स क्या है, ये ऊपर के चार सब कुछ है, रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी है, ट्रांजिटिव भी है, इक्विवेलेंस भी है, सब कुछ है। ठीक है, नीचे वाले तीन को हटा दो, बाकी के सब कुछ है यूनिवर्सल में। ठीक है, अच्छा बहुत बढ़िया। अब ये ट्रांजिटिव, ये वाली जो चीज है ना, मैंने अक्सर देखा है बच्चे इसमें बड़े कंफ्यूज होते हैं। ट्रांजिटिव में अक्सर बच्चे कंफ्यूज होते हैं, इवन द गुड वंस। तो थोड़ा ध्यान से समझेंगे, ठीक है, ट्रांजिटिव को थोड़ा ध्यान से समझेंगे। कभी भी किसी भी रिलेशन में, right, if A comma B belongs to any relation, if this belongs to any relation and ये एंड ध्यान रखना, ठीक है, and B comma C also belongs to the same relation, ये सिंबल किसका है, बिलोंग्स टू का, देन, देन अगर पहला एलिमेंट और दूसरा एलिमेंट और दूसरा और तीसरा एलिमेंट अगर ऐसा रिलेशन है तो फर्स्ट और थर्ड में हमेशा रिलेशन होता है, यानी कि A comma C must belong to R, ताकि ये क्या हो जाए, ताकि ये ट्रांजिटिव बन जाए। ठीक है, तभी ये हमारा क्या बनता है बच्चों, ट्रांजिटिव बनता है। ठीक है, तो ये वाली बात ध्यान रखनी है।
ये वाली बात ध्यान रखनी है। ट्रांजिटिव होने के लिए अगर ए बी रिलेशन में है एंड बी सी भी है तभी ए सी चाहिए। अगर सिर्फ ए बी है तो ए सी नहीं चाहिए, इस बात को दिमाग में अच्छे से बिठा लो। ए बी और बी सी दोनों है तभी ए सी चाहिए। अगर सिर्फ ए बी है या सिर्फ बी सी है तो ए सी नहीं चाहिए। एग्जाम्पल देता हूं, ज्यादा बेहतर याद रहेगा तुम्हें। यहां मैंने देखा कोई भी ऐसा सेकेंड एलिमेंट नहीं है जो फर्स्ट के साथ कॉमन है, यानी यहाँ पे ए बी बी सी का कोई झाड़ ही नहीं है। इसका मतलब ये ट्रांजिटिव है, it is a transitive relation. I hope you get my point. ठीक है, तो ट्रांजिटिव है ये। सिमिलरली आर टू की बात करूंगा, इसमें सिर्फ वन वन है, ठीक है भाई, ये भी ट्रांजिटिव है, इट इज आल्सो ट्रांजिटिव। देखो ट्रांजिटिव चेक करने के लिए तुम ये मत चेक करो कि एसी है कि नहीं, तुम ये देखो कि ए बी बी सी है क्या। अगर ए बी बी सी है तो एसी चाहिए तो ट्रांजिटिव होगा, अगर ए बी बी सी नहीं है तो एसी तुम्हें ढूंढने की जरूरत ही नहीं है, वो ऐसी ट्रांजिटिव है। समझ गया ना? Otherwise it might get confusing. Okay, जैसे कि यहाँ पे, यहाँ पे मैंने वन वन टू टू देखा, अच्छा ठीक है भाई, यहाँ पे सेकंड एलिमेंट और ये फर्स्ट एलिमेंट कॉमन हो रहा है, यानी कि मुझे टू और थ्री के बीच में रिलेशन चाहिए जो कि मेरे पास है, है ना। अच्छा और देखता हूँ जरा, यहाँ मेरे पास ये, ये अगर मैं देखूं टू कॉमा थ्री और थ्री कॉमा थ्री, ठीक है, सारे पॉसिबल कैरेक्टर्स देखने पड़ते हैं, या ध्यान रखना ट्रांजिटिव तभी थोड़ी सी टेढ़ी खीर होती है, लेकिन एमसीक्यू क्वेश्चन में इतनी टेंशन नहीं आती, परेशान मत होना, ठीक है। जैसे ये यहाँ पे मेरे पास ये सेकंड एलिमेंट और ये फर्स्ट एलिमेंट सेम है, तो किसके बीच में रिलेशन चाहिए? टू थ्री के बीच में चाहिए, वो तो ऑलरेडी है। इसका मतलब आर थ्री क्या ट्रांजिटिव है? यस, ये ट्रांजिटिव है, समझ रहे हो, ठीक है। अच्छा यहाँ मैंने देखा, अच्छा वन टू है और टू वन है, तो टू और टू यहाँ पे कॉमन है, यानी कि वन वन होना चाहिए था, वन वन तो यहाँ पे दिख नहीं रहा है, तो क्या ये ट्रांजिटिव है? ना भैया, ये ट्रांजिटिव नहीं है। R four is not transitive. Okay, similarly इस पे आते हैं, वन थ्री एंड थ्री वन, ठीक है, सिमेट्रिक तो है, वन थ्री है और थ्री वन है, मतलब वन वन होना चाहिए, ओहो यहाँ पे है, इसका मतलब ये तो ट्रांजिटिव है, ठीक है बच्चों। और ये तो मैंने तुम्हें पहले ही बता दिया कि ये तो यूनिवर्सल तो ट्रांजिटिव, रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक सब कुछ होगा। जो भी चीज ऊपर के तीनों होती है, राइट, उसी को क्या बोलते हैं? इक्विवेलेंस बोलते हैं। If a relation is reflexive, symmetric and transitive, it is called equivalence. Okay, अगर कोई रिलेशन रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव तीनों है तो उसी को क्या बोलते हैं? इक्विवेलेंस बोलते हैं। I hope you can recollect it. और आओ मैं इस पे तुम्हें क्वेश्चंस कराता हूं ताकि इसकी अंडरस्टैंडिंग पे हम एक नेक्स्ट लेवल पे बात कर सकें। आओ, if you want I will share the class notes on your official group. ठीक है, देखो NCERT के क्वेश्चंस हैं, राइट, बोर्ड का Term1Revision है तो NCERT ही हम सबसे ज्यादा डिस्कस कर रहे हैं। Determine whether each of the following are reflexive, symmetric and transitive, हमें बताना है, ठीक, कोई टेंशन नहीं। रिलेशन क्या दे रखा है, किस सेट पे डिफाइंड है?
पहले 14 नेचुरल नंबर्स के लिए डिफाइंड है। और ये रिलेशन है कि three x minus y, x हमारा डोमेन है और वाई को डोमेन है, या कह सकते हो यहाँ पे इस केस में रेंज भी कह सकते हो। तो मैं ये सजेस्ट करूंगा कभी भी ऐसे क्वेश्चंस आते हैं तो एक अच्छी क्लैरिटी के लिए आप हमेशा उसको रोस्टर फॉर्म में रिप्रेजेंट कर दो। जैसे कि अगर मैं x की जगह पे वन रखूंगा तो y मुझे थ्री साफ साफ दिखता है, ठीक है। अगर मैं x की जगह पे टू रखता हूँ तो मुझे y सिक्स दिखता है। सिमिलरली थ्री रखता हूँ तो मुझे नाइन दिखता है, और अगर फोर रखता हूँ तो मुझे ट्वेल्व दिखता है। फाइव पे फिफ्टीन है विच इज नॉट अलाउड, क्योंकि x और y दोनों के दोनों कहाँ से आने चाहिए, सेट ए से आने चाहिए, ठीक है। डोमेन रेंज दोनों कहाँ से होती है, उसी सेट पे डिफाइंड जहाँ पे वो रिलेशन डिफाइंड है। तो यहाँ इस रिलेशन में हमारे पास सिर्फ ये चार एलिमेंट्स है, only these four elements are there. अब मैं अगर आपसे पूछूं क्या ये रिफ्लेक्सिव है, सबसे पहले क्या देखो रिफ्लेक्सिव, क्या इसमें सारे डबलेट्स हैं? ना भाई, वन वन टू टू थ्री थ्री कुछ भी नहीं है इसमें तो, तो ये रिफ्लेक्सिव कैसे हो जाएगा? अच्छा ठीक है, सिमेट्रिक है? बिल्कुल नहीं है। वन थ्री है लेकिन थ्री वन तो दिख नहीं रहा, ये सिमेट्रिक भी नहीं है। अच्छा जी, ट्रांजिटिव, ट्रांजिटिव के लिए क्या बोला था, अगर ए बी बी से दिखे तब ए सी चाहिए, तो देखते हैं, हाँ यहाँ दिखता है कि वन थ्री और थ्री नाइन है, है ना, मतलब वन नाइन होना चाहिए, तो वन नाइन तो है नहीं, वन नाइन नहीं है तो ये ट्रांजिटिव भी नहीं है। I hope you get that, ठीक है। कैसे करना है, बिकॉज इतना कुछ तुम्हें करना नहीं होगा, एमसीक्यू पेपर होगा, बस तुम्हें सही तरीके से देखना होगा। सबसे पहले क्या देखना, रिफ्लेक्सिव, फिर देखना सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव। इस तरीके से अगर ए बी बी सी दिख गया तो ए सी चाहिए, वरना नहीं चाहिए, वैसे ट्रांजिटिव हो जाएगा। अगर यहाँ पे थ्री नाइन नहीं होता ना, अगर ये नहीं होता तो ये ट्रांजिटिव होता, ठीक है, क्योंकि ए बी तो है, ए बी तो है, लेकिन ऐसा कोई बी सी नहीं दिख रहा है, तो ए सी चाहिए ही नहीं, तो ट्रांजिटिव होगा, ठीक है। आओ एक और क्वेश्चन करते हैं। सपोज करो इधर से कुछ लेते हैं, समवेयर फ्रॉम हेयर, थोड़ा डिफरेंट सा लग रहा है, अच्छा लग रहा है, यहाँ से देखते हैं। जैसे सपोज करो I talk about this one, ठीक है, या पहले चलो एक बार सी देखते हैं फिर ई देखते हैं, दोनों क्वेश्चन देखते हैं। आइए देखते हैं, इसको इरेज कर दूं, इसको इरेज करता हूँ, थोड़ी जगह मिल जाएगी सी और ई के लिए। ओके, क्या कह रहे हैं, relation R on human beings in a town particularly at a particular time given by, ठीक है, ह्यूमन बींग्स के बीच में रिलेशन है, किसी पार्टिकुलर समय की बात की जा रही है, किसी पार्टिकुलर टाइम पे ये रिलेशन एस्टैब्लिश किया गया है किसी टाउन में, ये सब कुछ एक टाउन का ही है। ओके, वंडरफुल। क्या कह रहे हैं, is exactly seven centimetre taller than Y, ठीक है, एक्स और वाई के बीच का डिफरेंस कितना होना चाहिए, सेवन सेंटीमीटर, और बल्कि ऐसा बोलें तो एक्स को हमेशा वाई से सात सेंटीमीटर बड़ा होना चाहिए, एक्स इज टॉलर, टॉलर मतलब ज्यादा बड़ा है, ठीक है। तो यार इसमें एक्स कॉमा एक्स तो कभी नहीं आएगा, है ना, ये वाला रिलेशन जो इन्होंने दे रखा है ये कभी भी रिफ्लेक्सिव तो नहीं होगा, it can never be reflexive, why, because x minus x तो जीरो हो जाएगा, सेवन सेंटीमीटर बेचारे को टॉल रखना है वो तो हो नहीं पाएगा, ठीक है। अब सोचना है सिमेट्रिक होगा क्या, अगर एक्स वाई से सात सेंटीमीटर बड़ा है तो वाई उससे छोटा हो गया ना, तो ये सिमेट्रिक भी नहीं हो पाया, बिकॉज रिलेशन सेम एस्टैब्लिश होना चाहिए, ठीक है। ट्रांजिटिव के बारे में अगर सोचें तो ट्रांजिटिव के लिए हमें क्या चेक करना पड़ेगा कि भाई एक्स जो है वो वाई से बड़ा है, और y जो है वो z से बड़ा है, ठीक है। तो क्या x z से सात सेंटीमीटर बड़ा होगा? ना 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 ना, x y से सात था, y z से सात है, तो x और z में कितना डिफरेंस हो जाएगा? फोर्टीन का हो जाएगा। तो ये ट्रांजिटिव भी नहीं है, ठीक है। I hope you are getting all this. Okay, let's take up the next one. X is the father of Y, X is the father of Y. तो अगर मैं कह रहा हूं रिफ्लेक्सिव चेक करने के लिए, तो x कॉमा x में क्या हो जाएगा? X is the father of X. क्या ये रिलेशन पॉसिबल है? बिल्कुल नहीं। क्या ये रिफ्लेक्सिव है? ना, बिल्कुल नहीं। Symmetric, X is the father of Y, Y is the father of X, ना, ऐसा तो नहीं होता, मतलब हमारे अर्थ पे तो नहीं होता, समझ रहे हो ना। तो बहुत प्रैक्टिकली सोचना है कैसे क्या पॉसिबल है क्या नहीं पॉसिबल है। अगर मैं ट्रांजिटिव की बात सोचता हूँ तो ठीक है, X is the father of Y है ना, Y is the father of Z. तो क्या X is the father of Z? No, he is the grandfather of Z, right. तो ये सिमेट्रिक, ट्रांजिटिव कुछ भी नहीं है, समझ रहे हैं आप लोग, ठीक है। अच्छा आओ एक क्वेश्चन और करते हैं। मान लो ये बी वाला, ये बी वाला, let's do one more of this type. ऐसे ही क्वेश्चंस आएंगे, लिख के रख लो, तुम्हारे टर्म वन में ऐसे क्वेश्चंस कंफर्म आएंगे, राइट। एक आध क्वेश्चन तुम्हें बिल्कुल ऐसा डिट्टो मिलने जा रहा है इन्हीं रिलेशंस पे बेस्ड, ठीक है। तो बहुत ध्यान से इसको कर लेना, रिवाइज भी कर लेना, मैं कोशिश करूंगा इस वीकेंड पे प्लेलिस्ट में अपडेट कर दूंगा, ठीक है। Let's see, X and Y live in the same locality, okay wonderful. X comma X क्या सेम लोकेलिटी में होंगे? यार मैं अगर BAREILLY में रहता हूं तो मैं BAREILLY में रहता हूं, X comma X is absolutely true. तो यस, अगर मैं बी पार्ट की बात करता हूं तो ये रिफ्लेक्सिव तो है ही है, है ना। X comma X belongs to the relation, they they stay in the same locality. ये सारे डबलेट सही हैं, सारे डबलेट सही हैं। सिमेट्रिक की बात करूंगा, एक्स कॉमा वाई यानी कि एक्स इस लोकेलिटी में है, वाई भी वहीं पे है, तो वाई कॉमा एक्स भी ट्रू होगा, ठीक है। और तो ये सिमेट्रिक भी है, बहुत बढ़िया। ट्रांजिटिव सोच के देखें जरा कि भाई अगर एक्स अगर वाई के लोकेलिटी में है और वाई अगर जेड के लोकेलिटी में है तो ऑब्वियसली बात है एक्स और जेड सेम लोकेलिटी में रहेंगे, तो yes it is transitive as well. तो अगर सब कुछ है तो ये तो इक्विवेलेंस हो गया ना। ये कौन सा रिलेशन आ गया हमारे पास? ये इक्विवेलेंस रिलेशन आ गया, ठीक है। ये हमारे पास रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी है, ट्रांजिटिव भी है और इसीलिए ये इक्विवेलेंस भी है, ठीक है बच्चों। बताओ मुझे समझ में आ रहा है कि नहीं? कमेंट भी इन द चैट बॉक्स।